गुड मॉर्निंग स्टुनेंट्स टोड़ी जोजी के क्लास ना टोड़ी वी आ गूइंग टो स्टार्ट चप्टर 29 इस हैंडीक्राफ्स आफ इंडिया हैं मतलब बता है हाथ से बनी होई चीजे तो भारत में कौन सी चीजे हाथ से कहा पर बनाई जाती है मैश्टा हैंडीक्राफ्स इस टेट सीटी टू विच टे बिलाओं यहां पर कुछ हैंडीक्राफ्स की आपको पिक्चर दी हुई है साथ में states के name दिये है तो handicraft से हमको state को क्या करना है match करना है first picture याप पर दी हूँ यह चिकन कारी यह जो work है इसको चिकन कारी कहा जाता है यह चिकन कारी है यह कहाँ पर होता है यह लखनो में होता है तो ठीके जो लखनो है वो number G पर लिखा है तो हम लखनों के सामने number 1 डालें number 2 पर लिखा है बनारसी तो जो बनारसी work है यह कहाँ पर होता है handmade साडी स्टों वारा नसी बनारसी जो साडीया है वो हाथ से बनाई जाती है तो हम C के सामने number 2 डालें number 3 है धाकाई जो धाकाई का work है वो होता है West Bengal में ठीक है West Bengal का वर्क है ये तो यहाँ पर हम West Bengal के सामने number 3 डालेंगे Madhu Bunny Art Madhu Bunny Art जो है वो होता है painting from Bihar ठीक है ये Bihar की painting है ये कपड़े के उपर painting की जाती है यहाँ पर हम number 4 डालेंगे Now next मेखला चादर जो मेखला चादर है वो आसाम में होता है तो यहाँ पर इसी के सामने आसाम लिखा है तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे number 5 number 6 ब्रास वर्क ये जो काच और इन सब चीजों से ब्रास की चीजों से जो वर्क होता है किसी भी आकरती पर तो ये कहाँ पर किया जाता है तो मुर्शीदाबाद यहां पर लिखा है तो हम इसके सामने क्या डालेंगे नमबर 6 डालेंगे नाव नाइक्स्ट है कोंडापली टॉइस तीक है यह जो कोंडापली टॉइस है अलग-अलग तरके जो मिट्टी है इस तरके का अलगी मिट्टी होती है यह जो टॉइस बनाए जाते हैं यह जो अंदर प्रदेश में बनते तो हैं यहां पर हम नमबर 7 डालेंगे नाव नेक्स्ट डॉट ब्लैकवर वर्क लकडी से अलग-अलग तरके कला करतियां जो बनाई जाती है यह होती है नमबर एक डालेंगे हम राजस्थान प来 ठीक है राजस्थान में होती है वह अपर आपको हर चीज जो है वो नकडीकी मिलेगी ठीक है खिलोने है टॉइज इलब जो भी है महां लकडीके सामन मिलते है नॉर नेक्स एक फिलिग्री फिलिग्री जो है यह एक silver work है और यह जो silver work है यह ओड़ीसा में होता है यहाँ पर हम number 9 डालेंगे silver work from odisa and next है kangri work यह जो kangri work है यह काश्मीर का है तुम काश्मीर के सामने क्या डालेंगे number 10 तो इस तरह से आपको यह जो handicrafts हैं इनको इनके state से match करना है और इनको आपको अच्छे से learn करना है now come on next chapter next chapter है आपका know your body ठीक है अपने शरीर के बारे में कुछ यहाँ पर आपको दिये हुए है तो आपको अपने शरीर के बारे में जानकारी मिलेगी fill in the blanks, choose the correct option from the help box philips दिये है, help box दिया है, हमको यहाँ पर feel करना है the organ system by which you breathe in oxygen and breathe out carbon dioxide is called कौन से system से हम oxygen अंदर लेते हैं और carbon dioxide को बाहर निकालते हैं उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं respiratory system, इसके द्वारा हम क्या करते हैं, सांस लेते हैं the digestive process starts in the ठीके, पाचन की जो क्रिया है, भोजन पचाने की जो क्रिया है, वो कहां से start होती है तो mouth से, क्योंकि खाना हम कहां खाते हैं, मुह में खाते हैं जब हम मुह से अच्छे चपा के खाएंगे तो ही हमारा भोजन क्या होगा, अच्छे से digest होगा how long is an adult human small intestine एक adult मतलब एक मानव की जो छोटी आथ है, वो कितनी लंबी होती है, तो वो होती है 22ft, यहां क्या लिखेंगे 22ft, 22ft होती है the movement of blood around the body is called the body का जो blood है, वो सब्दूर पहुचाने वाला जो system में उसको क्या कहते है, तो उसको कहते है, circulatory system जो हमारी पूरी body में रख्त प्रवाह करता है how many chambers does the human heart have, जो मानव का, इंसान का जो heart है, जो दिल है, उसमें कितने chambers है, तो उसमें 4 chambers है a brain weight on an average, ठीक है, एक दिमाग होता है, उसका average वजन क्या होता है, तो उसका average वजन होता है, 1.4 kg the body system that breaks down food to be used by body for different functions is called, ठीक है, बोडी का कौन सा system ऐसा है, जो भोजन को टुकडो टुकडो में तोड़ता है, उसको break down करता है और फिर वहां से अलग-अलग different part में, जो food है वो जाता है, और हमारी body क्या करती है, फंक्शन करती है, तो उसको कहा जाता है, digestive system, digestive system में क्या जाता है, बोजन पच्टा है और फिर वहां हर पार्ट में जाता है, – the smallest bone in a human body is located in the, ठीक है, सबसे छोटी bone जो है human की वो कहां पर located है, तो वो क्या है, middle ear, और कहां पर है वो ear में, कान के सबसे बीचों, बीच में, जो हटी होती है, वो सबसे smallest हटी है, सबसे छोटी bone है, – How many bones does an adult human have? जब human की growth मतलब थोड़ी कम हो जाती है, adult हो जाता है जब, तो इसमें कितनी bones होती है, तो इसमें होती है 206, 206, जो बच्चा छोटा रहता है, तो इसकी bones कम होती है, जब बड़ा हो जाता है, एडल्थ हो जाता है, human, तो इसकी bone कितनी हो जाती है, पूरी complete होके 206, The largest internal organ inside our body is, हमारे शरीर के अंदर सबसे बड़ा internal organ, आंतरिक अंग कौन सा है, वो है लीवर, ठीक है, जो लीवर है, वो सबसे बड़ा internal organ है human body में, तो इस तरह से आपको भी अपनी body के बारे में जो यहां पर कुछ बाती दी हुई है, इसको आपको book में complete करना है, और इसको भी आपको learn करना है, तो यहां page number 52 तक सबी बच्चे अपना जो work है, वो अच्छे से complete करके रखेंगे, thank you, कर दो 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 क